Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे वक्षीट नमबर 54, Class 10th विशे सामाजिक विज्ञान है और ये वक्षीट आपके लिए 23rd of December 2021 के लिए शेडियूल की गई है आज की जो वक्षीट है बच्चो उसमें हम वी निर्मान उद्योग जो हमारा चेप्टर है उसी को आगे कंटीनू करते हुए पढ़ेंगे वक्षीट चू करने से पहले प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीचे बेल आइकेन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए सो देखे आज की वक्षीट में क्या दिया गया है सूचना प्रोध्योगी की तथा इलेक्ट्रोनिक उद्योग ठीक है इस वक्षीट में हम ये वाला टॉपिक कवर करेंगे सो एलेक्ट्रोनिक उध्यों के अंतरगत आने वाले उत्पादों में ट्रांजिस्टर से लेकर ट्रांजिस्टर यानि जो रेडियो है उससे लेकर टेलिवीजन, टेलिफोन, एक्सचेंज, राडार, कम्प्यूटर, दूर संचार उध्यों के लिए उप्योगी अनेक उपकरण जो है वो बनाए जाती हैं भारत की इलेक्ट्रोनिक राजधानी के रूप में बैंगलूरू का विकास हुआ यानि भारत में बैंगलूरू जो है वो इलेक्ट्रोनिक राजधानी के रूप में उबरा है भारत में सूचना और प्रोध्योगी की उद्धोग के सफल होने के कारण hardware वे software का निरंतर जो है क्या हुआ है विकास हुआ है तो सूचना और प्रोध्योगी की विकास जो है वो लगातार बड़ा है जिसके कारण hardware और software जो है hardware क्या होते हैं उनको हम टच कर सकते हैं जैसे लैप्टोप को हम टच कर सकते हैं और सौफ्टवेर क्या है जो उस को प्रोग्राम को रन करते हैं उनको हम सौफ्टवेर कहते हैं तो दोनों का ही निरंतर जो है क्या हुआ है विकास हुआ है और अगर हम बात करें तो जो इलेक्ट्रोनिक सामान है उसके उतपादक केंद्र जो है वो कौन कौन से है मूंबई दिल्ली हैदराबाद पूने चेन्द नग्टा लखनौ ये जो है उतपादक केंद्र हैं और अगर बहुत ज्यादा हम बात करें ति में जो सेंट्र हैं वो कौन हैं तो में सेंटर अगर हैं वो बैंगलूरू है नॉइडा है मुंबई है चेन्नई हैद्राबाद और पूने ये में सरवादिक सरकेंद्रन हैं उसके बाद नेक्स्ट देखिए अब हम बात करेंगे उद्धोगों के विकास के कारण बढ़ती हुई परियावरनिय समश्याओ के बारे में उद्धोगों की भारती अर्थवेवस्था की विरधी और उसके विकास में बहुत महत्यपूर्ण भूहमिका है इसको नकारा नहीं जा सकता लेकिन ये भी बात हमें समशनी होगी कि उद्धोगों का बढ़ना हमारे परियावरन के लिए वो बहुत ही ज्यादा हानी कारक है क्योंकि इसके कारण परियावरन में प्रदूशन बहुत ज्यादा होता है और प्रदूशन के कारण समश्चें जो हैं वो हमारी सेहत को जो है क्या करती हैं प्रभावित करती हैं सो उद्धोग जो है चार प्रकार के प्रदूशन के लिए उतर दाई हैं कौन-क कलती है उनमें sulfur dioxide carbon monoxide है वो सब वायू production के कारण है ठीक है वायू के अंदर जो धूल करन जो धुआ है वो सब जो है क्या हो जाता है फैल जाता है और जिसके कारण जो पशू है पौते हैं और मानव स्वास्त है सब के ऊपर बुरा परभाव पड़ता है अब बात करें हम जल प्रदूशन की तो ये नमबर एक हो गया नमबर दो है जल प्रदूशन जल प्रदूशन में जो भी उद्धोगों का अप्शिस्ट पदार्थ है जो भी उद्धोगों से निकलने वाला कूड़ा कच्रा सब कुछ पानी में डाल दिया जाता है और जिसके जैसे कागज उद्योग है तेल जो उद्योग होते हैं उनसे और भी जादा जल प्रदुशन फैलता है नेक्स्ट हम बात करें नमबर तीन पे ताप ये प्रदूशन की तो देखे ताप ये प्रदूशन क्या है कि जो कारखानों से गरम जल निकलता है उसको बिना ठंडा की ये सीधा पानी के अंदर छोड़ दिया जाता है नदियों में छोड़ दिया जाता है तलाबों में छोड़ दिया जाता है उससे क्या हो प्रदूशन होगा ये क्या कहलाता है ये ताप ये प्रदूशन कहलाता है इसके अलावा इसे बहुत सारी बिमारियां जो है वो भी फैलने का खत्रा होता है पानी के अंदर जो भी चीजे जो डाली जाती है वो रिस रिस कर जो भूमिगत जल होता है उसको भी प्रदूशित क नेक्स्ट नमबर चार है ध्वनी प्रदूशन सभी बच्चे जानते हैं ध्वनी प्रदूशन क्या है यानि जो आप कह सकते हो अंचाही ध्वनी जो है वो क्या है ध्वनी प्रदूशन है बहुत तेज जो आवाज हमारे मानसिक आप कह सकते हो कि मानसिक तोर पर जो तेज जाती है वही द्वानी प्रदूशन है तो जो ओध्योगिक मशीनरी निर्मान करिये है कार खाने में उपकरन जो चलते हैं जरनेटर चलते हैं लकडी काटने के कार खाने हैं उनसे में बहुत ज्यादा तेज आवाज उत्पन होती है जिससे आप कह सकते हो कि सुनने की शमता क्या-क्या उपाई हैं तो अब हमें जो है अपने लेवल पे जो प्रदूशन है उसको कम करने के उपाई जरूर करने चाहिए क्योंकि ये हमें ही क्या पहुंचाता है नुकसान पहुंचाता है जैसे कि अगर हम बात करें 3R का प्रियोग करना यानि कम उपियोग करना पुन चाहिए उर्जा के नवीकरन ये संसादनों का उपयोग होना चाहिए ऐसी तकनिक का विकास हो जो टिकाओ हो और कम प्रदूशन करें ठीक है जरनेटरों में साइलेंसर लगाया जाना चाहिए और चिमनी आदी का प्रियोग किया जाना चाहिए जो धुए को बहुत उपर तक छोड़ें तो इस तरह के जो आप कह सकते हूँ कि प्रदूशन को रोकने के उपाय हमें करने चाहिए उसके बाद नेक्स देखिए आपको यहाँ पे दो जो है प्रशन दिये गए है सूचना एवं प्रद्योगी की उद्धोग पर निबंद लिखना है तो यह बहुत ही आस अंसर हो जाएगा नेक्स देखिए सेकिंड जो कोशन है आपका प्रदूशन को रोकने के कुछ उपाय तो बहुत आसानी से आपको वक्षीट में ही मिलने वाला है प्रदूशन को रोकने के उपाय तो यह सारे उपाय जो है आप लिख दोगे ठीक है तो इस तरह से यहाँ स की एसेस्ट की वक्षीट आई होप सभी बच्चों को यह क्लेयर है फिर भी कोई भी डाउट है तो प्यारे बच्चों आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीचे शेर कर दीचे और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीचे और यह आपका यह जो चेप्टर है वी निर्माण उध्योग यह चेप्टर आपका कम्प्लीट होता है ठीक है so thanks for watching students मिलते हैं next वीडियो में next वक्षीट के साथ अगर वीडियो अच्छी लगी तो जरूर से वीडियो को लाइक जरूर कीजिए बेटा और अपना homework जो है आप यहां से कम्प्लीट कर सकते हैं so thanks for watching have a nice day